Slope and nature of the curves, how we can find out the convexity, concavity and point of inflection, इन सारे पॉइंट्स पर हम आपके साथ बात करने जा रहे हैं कि slope and nature of the curves हम कैसे निकालेंगे कि ये कॉन्वेक्स टू द ओरिजिन है, convex to the X axis है, convex to the Y axis है, ये हम कैसे बताएँगे और इसका फार्मूला कैसे हम इंप्लीमेंट करेंगे, ये प्रॉब्लम आती है। ठीक है, तो याद रखना, मैं एक शॉर्ट ट्रिक बता रहा हूं कि अगर आप अवकलन करोगे और अवकलन प्रथम घात का करोगे, प्रथम घात का अवकलन का मतलब होता है कि मान लीजिए प्रथम अवकलन आप करोगे, फर्स्ट ऑर्डर आप डिफरेंशिएशन करोगे, तो केवल आपको slope पता चलेगी, कॉन्वेक्सिटी एंड कॉन्केविटी नहीं पता चलेगी। ठीक है, तो प्रथम अवकलन आपको यह बता देगा कि जो आपका कर्व है वो निगेटिव slope का है या पॉजिटिव slope का है या जीरो slope का है, ये हमको इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है प्रथम घात का अवकलन। लेकिन अगर आप उसी का द्वितीय घात का अवकलन कर दोगे, सेकेंड ऑर्डर डिफरेंशिएशन कर दोगे, तो वो आपको कॉन्वेक्सिटी कॉन्केविटी को भी डिफाइन करने लग जाएगा। ठीक है, यानी तब आपको क्या पता चल जाएगा, तब आपको नेचर ऑफ द कर्व्स पता चल जाएंगे, लेकिन उसके लिए आपको सेकेंड ऑर्डर डिफरेंशिएशंस करने होंगे। ठीक है, तो ये फार्मूला हरदम याद रखना कि फर्स्ट ऑर्डर केवल slope बताता है, कॉन्वेक्सिटी कॉन्केविटी हरदम सेकेंड ऑर्डर ही डिफरेंशिएशन आपको डिफाइन करेगा, फर्स्ट ऑर्डर डिफाइन नहीं करेगा। ठीक है, अब आगे आके बात करते हैं। तो याद रखना कि जो कॉन्वेक्स होता है और कॉन्केव होता है, तो पहले उनको फंक्शन को या फलन को या उन कर्व को आपको जानना बहुत जरूरी होता है। तो जैसे आपके पास एक मैं फलन बताता हूं और इस फलन का जब हम लोग प्रथम ऑर्डर डेरिवेशन करते हैं तो प्रथम ऑर्डर डेरिवेशन करने में dy upon D x कोई ऐसा फलन है y इक्वल टू एक्स, और मुझसे पूछा गया कि सर बताइए कॉन्वेक्स है कि कॉन्केव है। ठीक है, तो मैं कह दूंगा कि मैं प्रथम घात की अवकलन से केवल यह बता सकता हूं कि इसकी slope पॉजिटिव है या निगेटिव, बट मैं ये नहीं बता सकता हूं कि वो कॉन्वेक्स है कि कॉन्केव। क्यों नहीं बता सकता हूं वो देखिए, अगर प्रथम घात का अवकलन का मान जीरो से अधिक आ जाता है, ध्यान से देखना, अगर कोई फलन आपको दिया है और उस फलन को आप अवकलन करिए, अवकलन करने के बाद आपको अगर मान उसका जीरो से अधिक आ जाता है तो उस फलन की ढाल धनात्मक होगी।
लेकिन कॉन्वेक्सिटी उत्तोलोत्तर और नतोदरता नहीं आप बताओगे। अब धनात्मक होगी तो वो फलन क्या हो सकता है कि वो फलन आपका ऐसा हो सकता है, ठीक है। वो फलन देखो धनात्मक ढाल का फलन है, धनात्मक ढाल का फलन है। देखो धनात्मक ढाल का मतलब होता है कि नीचे से ऊपर की ओर जा रहा, लेफ्ट हैंड साइड से राइट हैंड साइड की ओर ऊपर की ओर जा रहा, तो धनात्मक ढाल का फलन है, लेकिन ये भी धनात्मक ढाल का फलन है। देख सकते हो दोनों धनात्मक ढाल के फलन है। ये पहला वाला जो फलन है ये आपका concave to the to the X axis है। आप लोग सहमत हो ना कि ये देखिए आधार अक्ष जो है ये इसकी तरफ मुड़ा हुआ है, इसकी तरफ मुड़ा हुआ है। हमको धनात्मकता तो यहां से पता चल रही है लेकिन कॉनकेविटी नहीं पता चल रही है, जबकि धनात्मक। और ये आपके पास जो है यहां पर आप देखिए कि ये उत्तोलोद उन, कहते हैं उन्नतोदर है आपका, convex to the convex to the X axis है, ठीक है, convex to the X axis है। तो आप देख सकते हो कि फलन दोनों धनात्मक है। यहां से केवल मुझे एक इंफॉर्मेशन मिल रही है कि फलन धनात्मक है और धनात्मक में दो कंडीशन आपकी इंप्लीमेंट हो जाती हैं। प्रथम कंडीशन हो सकती है कि वो फलन concave to the X axis हो सकता है, दूसरा convex to the X axis हो सकता है। तो कॉन्वेक्स और कॉनकेविटी हमें नहीं पता चलती है प्रथम घात के अवकलन में, केवल हम फलन का स्लोप जान पाते हैं, अन्य चीजें नहीं जान पाते हैं। अगर मैं आपसे पूछूं कि ये बताइए concave to the X axis इस फलन को है, आप और क्या लिख सकते हो? तो इसको और लिखा जा सकता है convex to the convex to the Y axis लिख सकते हो इसको। देखो ये वाई एक्सिस के क्या है, वाई एक्सिस की तरफ उभरा हुआ है, तो जब वाई एक्सिस की तरफ उभरा हुआ है तो इसको हम लिख सकते हैं convex to the Y axis लिख सकते हैं। लेकिन यहां पर इसको हम क्या लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं convex to the X axis लिख सकते हैं और concave to the Y axis लिख सकते हैं। तो ये आपका डिफरेंस है कि अभी आपके पास धनात्मकता तो यहां पर पता चल रही है प्रथम घात के अवकलन में, लेकिन वो कॉन्वेक्स भी फलन हो सकता है, कॉनकेव भी फलन हो सकता है और हम उसकी कंडीशंस को नहीं बता सकते प्रथम घात में। अगर आपका प्रथम घात का अवकलन d y upon d x less than zero आ जाता है तो आप तुरंत बोल दे दीजिए कि सर जो ये फलन होगा वो ऋणात्मक होगा।
क्या होगा? वो निगेटिव होगा और इसका मतलब होता है कि वो लेफ्ट से राइट की ओर गिर रहा है। अब लेफ्ट से राइट की ओर कैसे गिरेगा? तो देखिए, दो कंडीशन इसमें भी हो सकती हैं। लेफ्ट से राइट की ओर गिरता हुआ फलन, ये लीजिए, और लेफ्ट से राइट की ओर गिरता हुआ फलन। ठीक है, पहली कंडीशन में आपको ऋणात्मक ढाल है, दिस फर्स्ट आपका जो डायग्राम है ये ऋणात्मक ढाल को दिखाता, सेकंड डायग्राम ये भी ऋणात्मक ढाल को दिखाता, लेकिन कॉन्वेक्स और कॉन्केविटी दोनों में अलग अलग है। कोई बच्चा बता सकता है कि इसको हम क्या कॉन्वेक्स कहेंगे कि कॉन्केव कहेंगे, क्या लिखेंगे इसको?
Sir convex
कॉन्वेक्स क्या बताओ, क्या क्या फिर से बोलो,
convex to the x axis. Convex to the x axis. X axis.
X axis क्यों हुआ, ऐसा क्यों हुआ? मुझे तो नहीं लग रहा एक्स एक्सिस के कॉन्वेक्स है ये तो, बोलो। इस तरह तो आप कहोगे एक्स एक्सिस के इसके कॉन्वेक्स है तो वाई एक्सिस के मैं कहूँगा उसके तरफ तो झुकाव भी उतना है। कॉन्वेक्स टू द ओरिजिन, आप लोग ध्यान नहीं दे रहे हो, मूल बिंदु की ओर उन्नतोदर है।
Sir.
हाँ, जब दोनों तरफ इनका यह स्लोप बराबर होता है एक्स एक्सिस में वाई एक्सिस में, तो कॉन्वेक्स टू द ओरिजिन लिखा जाता है, और यहां पे लिखेंगे कॉन्केव टू द ओरिजिन लिखेंगे।
Yes sir. True.
क्लियर है सभी को? दोनों की स्लोप निगेटिव है, लेकिन दोनों की स्लोप निगेटिव होने के बावजूद एक फलन आपका कॉन्वेक्स है और दूसरा फलन आपका कॉन्केव है। तो मैं ये प्रूफ करना चाहता था कि जो प्रथम घात का अवकलन होता है वो केवल आपके स्लोप को बताएगा, वो केवल आपकी ढाल को बताएगा, लेकिन वो कभी आपको ये डिफाइन नहीं करेगा कि वो कॉन्वेक्स है कि कॉन्केव है। <clears throat> अब आप देखिए, कुछ फलन होते हैं जिसे हम द्विघाती फलन कहते हैं। द्विघाती फलन वो फलन होते हैं जिसमें आपने देखा होगा कि जो एक पद होता है जिसका मैक्सिमम पावर टू की होती है, ठीक है, इन्हें द्विचरी पद भी कहा जाता है। द्विचरी पद में हमको जो फलन मिलता है वो फलन जो हमको मिलेगा वो या तो आपका यू आकार का होगा और या तो आपका उल्टा यू आकार का होगा, आपने देखा होगा, ठीक है। तो इस प्रकार के फलन को जब हम प्रथम घात अवकलन करते हैं तो प्रथम घात अवकलन करने के बाद जो आता है उसके इक्वल टू जीरो रखते हैं और जीरो रखने के बाद यहां से x का मान निकालते हैं। सपोज दैट x का मान हमको क्या निकल के आया, x का मान निकल करके दो आया, तो यानी ये इस वैल्यू को बता रहा है कि इस पॉइंट पर x का मान हमारा दो है।
अगर x की कोई भी वैल्यू दो से कम रखोगे, ये निगेटिव वैल्यू बताएगा फलन का, यानी कॉनकेव टू द ओरिजिन बताएगा, कॉन्वेक्स टू द ओरिजिन बताएगा। लेकिन टू की ऑल वैल्यूज के दूसरे अदर मतलब जो नेक्स्ट वैल्यूज के लिए ये क्या बताएगा कि ये बताएगा कि कॉन्वेक्स टू द आपका एक्स एक्सिस बताने लगेगा। ठीक है, यहाँ पे convex to the Y axis बता रहा, यहाँ पे उल्टा बताने लगेगा। यही कंडीशन यहाँ पर भी हो सकती है। तो जब द्विघाती फलन होते हैं तो द्विघाती फलन में हमको x की एक वैल्यू ऐसी मिलती है जब प्रथम घात का अवकलन करते हैं और प्रथम घात के अवकलन करने के परिणाम स्वरूप जब हम इक्वल टू ज़ीरो रखते हैं, इक्वल टू ज़ीरो के बाद जहाँ पर फलन में ढाल शून्य होती है, slope शून्य होती है, उस पॉइंट को इंडिकेट करने लगता है और उसकी x की सदा कम वैल्यू क्या करती है, सदा यहाँ पे देखो कम वैल्यू क्या करती है, कम वैल्यू क्या करती है, कॉन्वेक्स टू द एक्स से आपका कॉन्वेक्स टू द वाई एक्सिस बताने लगती है और यहाँ पर एक्स की जो और अनदर वैल्यू है वो क्या करती है, कॉन्वेक्स टू द ओरिजिन बताने लगती है। तो यहाँ पर भी एक चीज क्लियर हो गई कि कभी भी प्रथम घात का फलन जो होता है वो ये तो बता देगा कि फलन हमारा निगेटिव है पॉजिटिव है, बट ये कभी नहीं आपको बताएगा कि वो कॉन्वेक्स है या कॉनकेव है। तो सर कॉन्वेक्स कॉनकेव कैसे पता चले? तो हमने क्या बताया कि आपको सेकेंड घात घात का अवकलन करना सीखना होगा और सेकेंड घात का अगर अवकलन आपको आपको आता होगा तो निश्चित रूप से आपको पता चल जाएगा कि आपका जो फलन है वो क्या है। अब देखिए, अगर आपने प्रथम घात का अवकलन, प्रथम घात का अवकलन आपने किया, ठीक है, प्रथम घात के अवकलन से क्या हुआ, ये पता चल जाएगा कि निगेटिव है या पॉजिटिव है। सपोज दैट मैंने एक कोई फलन है dy upon D x, उसका प्रथम घात का अवकलन किया और प्रथम घात के अवकलन में क्या मिल रहा है कि वो धनात्मक ढाल का है। धनात्मक ढाल का मतलब होता है कि वो ऐसे है, ठीक है, ऐसे। अभी डायग्राम में अभी एग्जैक्ट डायग्राम नहीं, लेकिन अगर आपने इसका द्वितीय घात का अवकलन कर दिया dy upon d x square और इसका मान भी अगर धनात्मक निकल आया, इसका मान भी अगर आपका धनात्मक निकल आया, तो इसका मतलब होता है कि जो फंक्शन है टू इंक्रीज, ठीक है, पॉजिटिव तो है लेकिन बहुत तेजी से बढ़ता चला जा रहा है, ठीक है। इंक्रीजिंग क्या होता है, इंक्रीज जो कर रहा है वो बहुत तेजी से इंक्रीज कर रहा है, यानी बहुत तेजी से बढ़ रहा है। तो ये आपके पास जो फलन है, देखो ये फलन जो है ये आपका ऐसे बनेगा और इसको क्या कहेंगे, इसको बोलेंगे sir convex to the concave to the y axis या convex to the x axis. इसका मतलब होता है कि अगर x में एक यूनिट का परिवर्तन होता है तो y में उसकी अपेक्षा बहुत तेजी से परिवर्तन दिखाई पड़ता है। ठीक है, ये देखिए थोड़ा सा परिवर्तन x में, y में बहुत ज्यादा परिवर्तन लीड करता है। तो अगर प्रथम घात का अवकलन धनात्मक है, द्वितीय घात का अवकलन धनात्मक है, तो जो आपका फलन होगा वो धनात्मक ढाल का होगा और वो आपका y axis की तरफ मुड़ा रहेगा। क्या सर इधर हो सकता है? यस, वो हो सकता है अगर इसकी दूसरी ये जो कंडीशन है, ये दूसरी कंडीशन इंप्लीमेंट हो जाए। क्या हो जाए? D y square y upon d x square का मान अगर निगेटिव हो जाता है तो यानी यहाँ पर बहुत तेजी से फलन बढ़ रहा है। क्या है? बहुत तेजी से, इंक्रीजिंग विथ इंक्रीजिंग रेट, बहुत तेजी से फलन बढ़ रहा है, बहुत तेजी से फलन बढ़ रहा है। ठीक है, इसका मतलब होता है इंक्रीजिंग विथ इंक्रीजिंग रेट। लेकिन अगर द्वितीय अवकलन का मान आपका निगेटिव आता है तो इसका मतलब होता है कि बहुत तेजी से फलन, तेजी से फलन घट रहा है। ठीक है, और लेकिन प्रथम कंडीशन क्या है कि धनात्मक है, लेकिन उसकी slope क्या है? धनात्मक है। तो ये जो आपका फलन बनेगा वो फलन कुछ ऐसा बनेगा। ठीक है, इसमें देखो x में बहुत ज्यादा परिवर्तन, मान लो वन यूनिट, y में इतना परिवर्तन। इसमें देखो x में हमने कितना परिवर्तन, दो यूनिट किया और y में परिवर्तन कम हुआ, यानी जितना यहाँ पे चेंजेस हमको आ रहा है उसकी अपेक्षा y में चेंजेस कम है। तो ये आपका फलन क्या कहलाएगा कि ये concave to the x axis है या convex to the y axis कहलाएगा। किसी को डाउट हो पूछ लो, किसी को डाउट हो अभी। ये कंडीशन आपको दूसरी कंडीशन से पता चल रहा है कि कॉन्वेक्स टू द ओरिजिन है, convex to the sorry convex to the x axis है या convex to the y axis है। प्रथम केवल अवकलन आपको यह बताएगा कि धनात्मक है या ऋणात्मक है। चलिए ठीक है, मुझे लगता है समझ में आ गया होगा। अब हमारे पास दूसरी कंडीशन है, अगर कोई फलन जिसको हमने अवकलन किया है और उसका प्रथम अवकलन dy upon d x negative आ गया, ये लो मतलब जीरो से कम आ गया, मतलब ये निगेटिव है। ठीक है, यानी वो फलन या तो देखिए इसमें या तो वो फलन क्या होगा, निगेटिव होगा, या तो ऐसे होगा या तो ऐसे होगा, दोनों देखो निगेटिव हैं। लेकिन सर कैसे पता चले ये है ये है, तो एक काम करिए द्वितीय घात का अवकलन कर दीजिए। इसी फलन को जब हम दोबारा d square y upon d square d x square करते हैं और अगर इसका मान धनात्मक आ जाता है, ठीक है, अगर इसका मान धनात्मक आ जाता है तो इसका मतलब होता है कि ये जो आपका फलन है ये बहुत तेजी से हमारे पास क्या होता है, बढ़ रहा है। और बहुत तेजी से बढ़ने का मतलब ये होता है कि हमारे पास ये जो फलन है वो एक मिनट जस्ट, हाँ, ये जो आपका फलन है, ये फलन जो ये वाली कंडीशन है, ये कंडीशन इंप्लीमेंट कहाँ पर होगी, ये इंप्लीमेंट आपके पास यहाँ पर होगी। इसका जो डायग्राम बनेगा वो कुछ ऐसा बनेगा, ये ऐसा बनेगा, ठीक है। इसका मतलब होता है इंक्रीज विथ इंक्रीजिंग रेट, तो ये हमारे पास जो बढ़ती दर से बढ़ता है, ठीक है, निगेटिव तो slope है लेकिन increasing, increasing with increasing rate, और ये कॉन्वेक्स टू द ओरिजिन होता है। क्या कहलाएगा, कॉन्वेक्स टू द ओरिजिन कहलाएगा, ठीक है। अगर इसी की दूसरी कंडीशन, इसकी मैं ऊपर लिख देता हूं दूसरी condition, d square y upon d x square is less than zero है, यानी ये निगेटिव है, ये भी निगेटिव, ये भी आपका निगेटिव है, तो इसका मतलब होता है कि फलन जो है वो कॉनकेव टू द ओरिजिन है। क्या है, कॉनकेव टू द ओरिजिन है, यानी increasing with decreasing rate, decreasing rate, ठीक है। इस तरह करके हम एग्जाम में पता करते हैं कि फलन कैसा है, ठीक है। अगर आपका, ठीक है, अगर आपका यहां पर क्या होता है कि ना तो देखो यहां पर आपने क्या देखा सर, एक में पॉजिटिव एक में निगेटिव, लेकिन अगर द्वितीय अवकलन का मान, द्वितीय अवकलन का मान इक्वल टू जीरो आ जाए तो इसका मतलब होता है पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन है। पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन का मतलब यह होता है कि यहां पर है ना तो वो बढ़ रहा ना तो घट रहा है, बल्कि वो पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन है, नति परिवर्तन का बिंदु, जहां पर दो एक कर्व घटती दर से क्या होता है, घटती, ये देखो ये आपका जो कर्व है ये यहां पर slope को खत्म कर रहा है और दूसरा slope उसका स्टार्ट हो रहा है, यानी दूसरे वृद्धि की दर उसको यहां से प्रारंभ हो रही है, वो यह बताता है, तो पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन को बताएगा।
ठीक है, तो ये थ्योरम है जो मैंने अभी आपके साथ डिस्कस किया। किसी बच्चे को अगर प्रॉब्लम हो तो पूछ ले, और कल मैं दो चार एग्जाम्पल्स इनको टेस्ट करके भी आपको दिखा दूँगा। बताओ किसी को कठिन लग रहा हो?